Hey guys, welcome back to Trading Edge. आज की वीडियो में हम एक फॉरेक्स की trading strategy को क्रिप्टो के ऊपर इंप्लीमेंट करेंगे। मैं इसको Ethereum के 5 मिनट टाइम फ्रेम पर यूज़ करूंगा, मगर आप इसको किसी भी क्रिप्टो के टोकन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। trading strategy काफ़ी यूनिक है, आपको काफ़ी प्रॉफिटेबल ट्रेड्स दे सकती है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So guys, we are on the Ethereum 5 minute chart. हम अपने टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर देख रहे हैं एक indicators टैब है। आप उस indicators टैब पे क्लिक करेंगे और इंडिकेटर indicators टैब में आपने हमारे पहले इंडिकेटर का नाम लिख लेना है। आज का हमारा पहला इंडिकेटर है बीबी बैंड, जिसे हम Bollinger Band भी कहते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे और हमारे चार्ट के ऊपर ये ऐड हो जाएगा। आप अपने टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर जाएंगे, एक सेटिंग्स टैब है। सेटिंग्स टैब में जाकर आपने स्टाइल वाली टैब में बेसिस को ऑफ कर देना है और इनपुट्स को आपने ऐसे ही रहने देना है। और अब आप ओके पे क्लिक कर देंगे। अब हम अपना दूसरा इंडिकेटर ऐड करते हैं। आज का हमारा दूसरा इंडिकेटर है EMA, Moving Average Exponential। आप इस पर क्लिक करेंगे और आप देखेंगे कि ये हमारे चार्ट के ऊपर ऐड हो चुका है। आप इसकी सेटिंग्स में जाएंगे, इसकी स्टाइलिंग टैब में जाकर इसके कलर को येलो और थिकनेस को बढ़ा देंगे ताकि देखने में आसानी हो, और अब आप ओके पे क्लिक कर देंगे। तो अब हमारे indicators चार्ट के ऊपर सेटअप हो चुके हैं। तो अब हम अपनी trading strategy को डिस्कस कर सकते हैं। तो trading strategy के मुताबिक जब भी हमारी प्राइस हमारे बीबी बैंड के लोअर बॉटम से नीचे जाएगी, हमने वेट करना है कि वो वापस उस बैंड के अंदर आ जाए। जब वो उस बैंड के अंदर दोबारा आ जाएगी तो हम उस बैंड की इंटर होने वाली कैंडल से एक ट्रेड उठाएंगे और टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो से उस ट्रेड को कंप्लीट करेंगे। तो जैसा कि इस पॉइंट के ऊपर हमारी कैंडल वापस हमारे बैंड के अंदर आ चुकी थी, हमने अपने स्टॉप लॉस को अपने रिसेंट स्विंग के नीचे रखा और अपने रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को हमने टू पर सेट कर दिया और हमने देखा कि ये वाली हमारी ट्रेड प्रॉफिटेबल थी और टू परसेंट प्रॉफिट के साथ हमारी ये वाली ट्रेड कंप्लीट होगी। इसी तरह हमारे चार्ट के ऊपर थोड़ा सा ही आगे जाकर एक और बुलिश ट्रेड भी हमें मिली थी, तो हम इसको भी उठा लेते हैं। हम अपने स्टॉप लॉस को रिसेंट स्विंग के नीचे रखते हैं और अपने रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को टू के ऊपर सेट कर देते हैं। टू के ऊपर हमारी risk to reward ratio set होगी। तो हमने देखा कि हमारी कैंडल्स थोड़ी सी देर के लिए बीबी बैंड से बाहर जा चुकी थी। हमने वेट किया कि वो वापस बीबी बैंड के अंदर आ जाएं। एक नई कैंडल बनी, हमने उस कैंडल के ऊपर ट्रेड उठाई, हमने एक लॉन्ग एंटर किया और टू परसेंट के प्रॉफिट के साथ हमने वो लॉन्ग क्लोज कर दिया और हमने मार्केट से प्रॉफिट कलेक्ट कर लिया। इसी तरह अगर आप चाहें तो ये वाली ट्रेड भी उठा सकते हैं, मगर इसका साइज काफी स्मॉल होगा, मगर चलो फिर भी उठा लेते हैं। तो जैसा कि इस पॉइंट के ऊपर हमने देखा कि हमारी कैंडल थोड़ी सी देर के लिए चार्ट से बाहर थी, हमने वेट किया कि वो वापस चार्ट के अंदर आ जाएं। हमने अपने स्टॉप लॉस को रिसेंट स्विंग के नीचे रखा और टू टू वन का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हमने कंप्लीट किया और हमने देखा कि इस पॉइंट के ऊपर हमारी ये वाली ट्रेड बुलिश थी और ये कंप्लीट होगी। हमने मार्केट से प्रॉफिट कलेक्ट कर लिया। तो जैसा कि ये trading strategy five minute time frame के ऊपर है, तो आप थोड़ी सी देर के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा ट्रेड्स उठा सकते हैं, मगर आपको अपने अकाउंट साइज़ का ध्यान लाजमी रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपका अकाउंट साइज़ उन ट्रेड के मुताबिक सही नहीं होगा तो आप ट्रेड्स उठाने के बावजूद भी प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। अब इस पॉइंट के ऊपर हमारे पास एक और बुलिश ट्रेड आ चुकी है। हमने देखा कि कैंडल्स थोड़ी सी देर के लिए हमारे बीबी बैंड से बाहर थी, हमने वेट किया कि वो वापस बीबी बैंड के अंदर आ जाएं। हमने यहाँ से एक लॉन्ग की ट्रेड उठाई, इस पॉइंट से हमने एक लॉन्ग की ट्रेड उठाई, हमने अपने स्टॉप लॉस को अपने रिसेंट स्विंग के नीचे रखा और टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को हमने कंप्लीट किया। तो इस पॉइंट के ऊपर हमारा टू टू वन का risk to reward ratio complete हुआ और हमने देखा कि ये वाली हमारी ट्रेड भी प्रॉफिटेबल थी और हमने इससे प्रॉफिट कमा लिया। इसी तरह हमारे चार्ट के ऊपर एक और बुलिश ट्रेड इस पॉइंट पे आती है। हम अपने स्टॉप लॉस को अपने रिसेंट स्विंग के नीचे रखते हैं और टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को कंप्लीट करते हैं इस पॉइंट के ऊपर। इस पॉइंट पर हमारा टू टू वन का risk to reward ratio complete हुआ और हमने देखा कि ये वाली हमारी ट्रेड भी प्रॉफिटेबल थी। इसी तरह हम चार्ट के ऊपर थोड़ा और पीछे जाते हैं और कुछ और बुलिश ट्रेड्स भी ढूंढते हैं। इस पॉइंट पर हमने देखा कि हमारे पास एक और बुलिश ट्रेड है। कुछ देर के लिए हमारी कैंडल स्टिक्स हमारी प्राइस हमारे बीबी बैंड से नीचे गई थी। हमने वेट किया कि वो बीबी बैंड के अंदर वापस आ जाएं। यहाँ से हमने एक लॉन्ग की ट्रेड एंटर की, हमने अपने स्टॉप लॉस को नीचे रखा, रिसेंट स्विंग के नीचे रखा और हमने अपने टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को कंप्लीट किया और हमने देखा कि ये वाली हमारी ट्रेड भी प्रॉफिटेबल थी और हमने मार्केट में इससे भी प्रॉफिट कमा लिया। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी सिंपल trading strategy है और काफ़ी इफेक्टिव हमें ट्रेड्स दे रही है। तो इसी तरह हम बेरिश सिनारियो को अब डिस्कस कर लेते हैं। हमारा बेरिश सिनारियो हमारे बुलिश सिनारियो से मिलता जुलता ही है। जैसा हम बुलिश सिनारियो में कैंडल का नीचे की तरफ से गिरने का वेट करते थे, यहाँ पर हम ऊपर की तरफ जाने का वेट करेंगे। तो जैसा हमारी कैंडल स्टिक्स हमारी बीबी बैंड से बाहर जाएंगी, हम वहाँ पर एक लॉन्ग की ट्रेड इंटर करेंगे। जैसा कि इस वाली कैंडल के ऊपर हमने एक लॉन्ग की ट्रेड इंटर की और शॉर्ट की ट्रेड इंटर की। इस पॉइंट पर हमने एक शॉर्ट की ट्रेड इंटर की, हमने अपने स्टॉप लॉस को अपने रिसेंट स्विंग के ऊपर रखा और टू टू वन की रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को हमने कंप्लीट किया और इस पॉइंट पर जाकर हमारी टू टू वन की risk to reward ratio complete होती है। ट्रेड को थोड़ा सा टाइम लगा मगर इवेंचुअली ये ट्रेड हमारी कंप्लीट होगी और हमने इससे प्रॉफिट कमा लिया। इसी तरह हमारे पास एक और बुलिश एक और बेरिश ट्रेड भी है। इस पॉइंट के ऊपर हमारी कैंडल स्टिक्स ऊपर की तरफ बाहर निकल चुकी थी, हमने वेट किया कि वापस हमारे बैंड के अंदर आ जाएं। वहां से हमने एक शॉर्ट की ट्रेड एंटर की, हमने अपने स्टॉप लॉस को अपने रिसेंट स्विंग के ऊपर रखा और अपने टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को कंप्लीट करते साथ ही हमारी ये वाली ट्रेड भी बुलिश और प्रॉफिटेबल हो गई। इसी तरह ये वाली भी ट्रेड हम उठा सकते हैं। इस पॉइंट के ऊपर हम अपने स्टॉप लॉस को रिसेंट स्विंग के ऊपर रखते हैं और हम टू टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को कंप्लीट करते हैं इस पॉइंट के ऊपर और हम ट्रेड को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं। तो ये वाली बुलिश ट्रेड थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले गई मगर इवेंचुअली ये भी कंप्लीट होगी और हमने मार्केट में इससे भी प्रॉफिट कमा लिया। तो आप देख सकते हैं कि trading strategy काफ़ी आसान है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट दे सकती है। सो गाइज आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। अगर आपके पास कोई सजेशन है और आप हमसे शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप वो भी कर सकते हैं। So guys that's it for today, thanks for watching.